नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि बोर्ड परीक्षा में टर्म वन और टर्म टू के मॉडल क्वेश्चन पेपर से कितना प्रतिशत प्रश्न पूछे जा रहे हैं। साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि कौन सा क्वेश्चन आपका कौन से मॉडल पेपर से पूछे जा रहे हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होने वाला है और आप इसी के अनुसार आने वाले सब्जेक्ट की तैयारी करते हैं तो आपका बहुत ही अच्छा मार्क्स आने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। देखिएगा बच्चों, इस वीडियो में हम लोग class 12 Hindi Elective के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस करेंगे, क्योंकि अभी दो तीन दिन में आपका जितना भी एग्जाम हुआ है उनमें से सिर्फ आपका इंग्लिश इलेक्टिव और Hindi Elective का ही मॉडल क्वेश्चन पेपर जारी किया गया था। तो चलिए सीधा हम लोग चलते हैं अब क्वेश्चन पेपर पर। ये है आपका class 12 Hindi Elective के टर्म टू का क्वेश्चन पेपर बच्चों। पहले हम लोग टर्म टू का एनालिसिस करेंगे, उसके बाद टर्म वन का एनालिसिस करेंगे। तो यहाँ पे क्या दिशा निर्देश दिया गया था वो आप लोग आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आप लोग क्वेश्चन पर देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या था। पहला क्वेश्चन था बच्चों, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों का उत्तर लिखिए। और ये छह नंबर का क्वेश्चन था, ठीक ना। और इसके अथवा में भी आपका था एक काव्यांश था, उस काव्यांश से कितना पूछा गया था, वो काव्यांश भी आपका कितना था, छह नंबर का था, ठीक ना, पद्यांश। और ये आपका जो गद्यांश है ये भी छह नंबर का था। जो आपका पहला प्रश्न है ये किसी भी मॉडल पेपर पे नहीं था। गद्यांश तो खैर कर जो आपका पैसेज रहता है वो किसी भी मॉडल पेपर पे नहीं रहता है। तो जो छह नंबर का क्वेश्चन था बच्चों वो आपका कोई भी मॉडल पेपर से नहीं था। उसके बाद दूसरा प्रश्न देखिए, दूसरा प्रश्न था बच्चों, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न है आपका कंप्यूटर साक्षरता का महत्व अथवा झारखंड के पर्यटन के विषय पर निबंध लिखना है। तो ये आप लोगों ने लिखा होगा, तो इनमें से कोई आप लोगों को लिखना था कंप्यूटर साक्षरता का महत्व और झारखंड और पर्यटन का विषय पर निबंध लिखना था, ठीक है ना। तो देखिए जो आपका जो है कंप्यूटर साक्षरता का महत्व, ये जो प्रश्न है आपका मॉडल पेपर के सेट नंबर में, सेट नंबर फोर में था। कितना में था? सेट नंबर में फोर में था बच्चों। और ये झारखंड और पर्यटन था, ये आपका जो सेट नंबर फाइव में था, ये आपका सेट नंबर फाइव में था और सेट नंबर फोर में था। उसके बाद देखिए जो ख नंबर में आपका प्रश्न दिया हुआ है, अपने गांव में कोरोना जांच कैंप लगवाने हेतु संबंधित अधिकारी को पत्र लिखिए। तो ये भी आपका सेट नंबर फाइव में था। कितना था? सेट नंबर फाइव में था बच्चों। तो ये दोनों जो प्रश्न आप लोगों ने देखा वो आपका मॉडल पेपर में था। उसके बाद देखिए ये है नया राशन कार्ड बनवाने के लिए जिला आपूर्ति पदाधिकारी को एक प्रार्थना पत्र लिखिए। ये भी प्रश्न आपका था प्यारे बच्चों सेट नंबर थ्री में था। कितना में था? सेट नंबर थ्री में ये प्रश्न आपका दिया हुआ है, आप लोग वहां से जाकर के चेक कर सकते हैं। तो ये जो तीन प्रश्न है वो मॉडल पेपर में भी था। और यहाँ पे आपका चौथा प्रश्न था घर नंबर में, एक अच्छी रिपोर्ट की विशेषता बताएं। ये जो प्रश्न है बच्चों ये आपका सेट नंबर थ्री में था। तो यहाँ पे दो नंबर का जितना भी प्रश्न था, निबंध लिखना, आपका जो रिपोर्ट लिखना था, तो आपका एप्लीकेशन लिखने का था, ये सारा आपका मॉडल पेपर में दिया हुआ था बच्चों, ठीक है। उसके बाद हम लोग सेक्शन सी में चलते हैं, घ में चलते हैं, जो आपका पाठ्य पुस्तक से प्रश्न था। देखिए तीसरा प्रश्न आपका था, निम्नलिखित में से किन्हीं एक सप्रश्न की व्याख्या कीजिए। यहाँ पे जो दिया हुआ है, तो क नंबर में जो आपका दिया हुआ है, तुम बिन कंता धनी हरोई तन तिनूर भुडोला, तो ये जो तीन नंबर का आपका क नंबर का प्रश्न है प्यारे बच्चों, ये आपका सेट नंबर थ्री में प्रश्न दिया हुआ था। सेट नंबर थ्री में जो प्रश्न दिया हुआ है क नंबर का, वो दिया हुआ था। उसके बाद ख नंबर के प्रश्न को हम लोग देखते हैं। ख नंबर का आपका प्रश्न है बच्चों, झूठी बतियानी की पथियानी के उदास है के, जो आपका ख नंबर में प्रश्न है बच्चों, ये आपका मॉडल पेपर में नहीं था। देखिए यहाँ पे आपका जो अथवा में है, अथवा में जो आपका ख नंबर का किन्हीं में से दो में से एक ही प्रश्न का उत्तर देना था, तो क्या हुआ, अथवा में जो आपका प्रश्न नहीं आया, जो मॉडल पेपर में था वो तो आप जानते ही होंगे, तो ये यहाँ से आपका ख नंबर में जो आपका जो क्वेश्चन था बच्चों, ये भी आपका मॉडल पेपर में था, क नंबर का, ख नंबर का नहीं था, ठीक है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न, चौथा नंबर पर हम लोग चलते हैं। निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर लिखिए, ठीक है। तो तीन तीन नंबर का प्रश्न था, यहाँ पे तीन प्रश्न आपका दिया हुआ है और दो प्रश्नों का उत्तर लिखना है। तो देखिए बच्चों, चार नंबर का जो क नंबर का जो प्रश्न है, ये आप लोग देखिए, राम के प्रति अपने श्रद्धा भाव को भरत किस प्रकार प्रकट करते हैं, तो ये जो प्रश्न है आपका सेट नंबर फाइव में था। किसमें था? सेट नंबर फाइव में ये प्रश्न आपका था बच्चों। उसके बाद देखिए जो ख नंबर में आपका प्रश्न है, पुष के महीने में विहरनी की क्या दशा होती है, तो ये जो प्रश्न है ये भी आपका सेट नंबर फाइव में था बच्चों। उसके बाद जो ग नंबर में आपका प्रश्न है, ठीक है, रही चकी चित्र लिखी सी पंक्ति का मर्म अपने शब्दों में स्पष्ट कीजिए, यह प्रश्न आपका मॉडल पेपर में नहीं दिया हुआ था। तो क्या हुआ, आपका जो तीन प्रश्नों यहाँ पे दिए हुए उनमें से दो ही प्रश्नों का उत्तर लिखना था और दो प्रश्न आपके मॉडल पेपर में थे, ठीक है ना। तो दो प्रश्न आपके मॉडल पेपर में थे ही, तो आप अच्छा से यहाँ से कर सकते थे, ठीक है। इसी प्रकार से आने वाले जो सब्जेक्ट है बच्चों, उसमें भी इसी प्रकार से आपका क्वेश्चन मॉडल पेपर से रहने वाला है। उसके बाद चलते हैं अगला पांचवा नंबर के प्रश्न पर। पांचवा प्रश्न है बच्चों, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तीन प्रश्न है, उनमें से मात्र दो प्रश्नों का उत्तर देना है। तो देखिए बच्चों, जो क नंबर का आपका प्रश्न है, गंगा पुत्र के लिए गंगा मैया ही जीविका है और जीवन है, यह प्रश्न आपका सेट नंबर दो में दिया हुआ है। और उसके बाद देखिए, इस कथन के आधार पर गंगा पुत्रों की जीवन परिवेश की चर्चा करें, एक ही प्रश्न है, ठीक है ना, यह आपका सेट नंबर दो में दिया हुआ है। ख नंबर में प्रश्न है आपका, सिंगरौली की काला पानी क्यों का, सिंगरौली को काला काला पानी क्यों कहा जाता है, ये जो आपका ख नंबर का प्रश्न है बच्चों सेट नंबर फोर में था। उसके बाद देखिए ग नंबर का प्रश्न देखिए बच्चों, मनोकामना की गांव भी अद्भुत अनूठी है, इस बाधों उधर लगी उधर लगी जाती है, इस कथन के आधार पर पारो की मनोदशा का वर्णन कीजिए। ये जो आपका ग नंबर का प्रश्न है प्यारे बच्चों, ये आपका सेट नंबर थ्री में था, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका पांच नंबर का प्रश्न है, क ख और घ, ये तीनों प्रश्न आपका मॉडल पेपर में था। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अभी तक सिर्फ आपका जो एक नंबर में जो पैसेज था बच्चों, वो पैसेज ही आपका मॉडल पेपर में नहीं था, और पैसेज आपका कहीं भी मॉडल पेपर में नहीं रहने वाला है, बहुत ही कम संभावना है। और जितना भी आपका प्रश्न है वो सारा मॉडल पेपर से अभी तक आया हुआ है। एक दो प्रश्न जो नहीं आया हुआ है उसमें तीन प्रश्न तीन प्रश्न दिया हुआ है, उसमें से एक ही प्रश्न नहीं आया हुआ है, ठीक है ना। दो प्रश्न, दो ही प्रश्न का आंसर लिखना है और दोनों प्रश्न आपका मॉडल पेपर से ही आया हुआ है। और इसी प्रकार से अगले आने वाले सब्जेक्ट में भी है प्यारे बच्चों। देखिए उसके बाद देखिए छठा नंबर का आपका प्रश्न है बच्चों, मलिक मोहम्मद जायसी अथवा निर्मल वर्मा की किन्हीं दो रचनाओं को लिखिए। तो यहाँ पे आप मलिक मोहम्मद जायसी की दो रचना को लिखना था अथवा निर्मल वर्मा का। तो मलिक मोहम्मद जायसी की जो दो रचना है प्यारे बच्चों, ये जो प्रश्न है ये आपका किसमें था, सेट नंबर फोर में था। किसमें था, सेट नंबर फोर में था। और ये जो निर्मल वर्मा की रचना लिखना है, ये क्वेश्चन आपका सेट नंबर वन में था। तो अथवा एक इनमें से कोई किसी एक का, एक के दो रचनाओं के बारे में लिखना था, ठीक है। दो रचना क्या, कौन किस क्या क्या चीज का रचना क्या है उसके बारे में लिखना था। तो ये दोनों प्रश्न आपका मॉडल पेपर में था और दोनों में से मात्र एक लिखना था, ठीक है। ये सेट नंबर फोर में था और ये सेट नंबर एक में था, ठीक है। और देखिए सातवां प्रश्न, हमारे आज के इंजीनियर ऐसा क्यों समझते हैं कि वे पानी का प्रबंध जानते हैं और पहले जमाने के लोग कुछ नहीं जानते थे। तो इस पर जो सात नंबर का ये प्रश्न है प्यारे बच्चों, सेट नंबर फोर में था। किसमें था? सेट नंबर फोर में था। तो अभी तक जितना भी प्रश्न हम लोगों ने सात नंबर तक देखा सारा मॉडल पेपर में था, सिर्फ एक नंबर छोड़ करके। और जो प्रश्न आपका मॉडल पेपर में नहीं था वो अथवा में था, उसको आप लिख सकते थे और नहीं भी लिख सकते थे। तो यहाँ तक अभी नब्बे प्रतिशत प्रश्न आपका मॉडल पेपर से आया हुआ है। उसके बाद देखिए इसी का अथवा में था बच्चों, इसी का अथवा में क्या था, बच्चे का माँ का दूध पानी सिर्फ दूध पानी ही नहीं, माँ के बच्चे के सारे संबंधों का जीवन चरित्र होता है, टिप्पणी कीजिए। तो ये जो अथवा में प्रश्न है बच्चों, ये भी आपका सेट नंबर फोर में था। तो सारा सेम टू सेम वही प्रश्न उठा करके दे दिया गया है। आज चलते हैं हम लोग आठवां प्रश्न पर। विस्फोटक की माटी शीर्षक पाठ में लेखक ने किन फूलों और फलों का चर्चा की है, ठीक है। तो ये जो प्रश्न है प्यारे बच्चों सेट नंबर फोर में था। किसमें था? सेट नंबर फोर में था। उसके अथवा में जो प्रश्न है, गर्मी और लू से बचने के उपायों का विवरण दीजिए, क्या आप भी इन उपायों के परिचित हैं? तो ये जो प्रश्न है आपका सेट नंबर थ्री में था। तो देख सकते हैं प्यारे बच्चों, आपका जो से दो नंबर दो नंबर का क्वेश्चन था उसमें भी आपका कंप्यूटर वाला था सेट फोर में था, झारखंड और पर्यटन वाला था आपका सेट फाइव में था। जितना भी प्रश्न आप लोगों ने अभी तक देखा सिर्फ एक नंबर का क्वेश्चन पैसेज को छोड़ करके सारा आपका मॉडल क्वेश्चन पेपर से आया हुआ है। जो एक दो क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आपका मॉडल पेपर से नहीं आया हुआ है प्यारे बच्चों, वो भी आपका अथवा में था। तो मैं कहूंगा यहाँ पे एनालिसिस इसका देखते हैं कि कितना प्रतिशत क्वेश्चन आपका मॉडल पेपर से आया हुआ था, ठीक है। तो सारा तो आपका लगभग लगभग मॉडल पेपर से ही आया हुआ था, ठीक है। देखिए बच्चों।
अब हम लोग एनालिसिस करते हैं कि टर्म टू के मॉडल पेपर से कितना प्रतिशत क्वेश्चन आया हुआ था। तो मेरे अनुसार आप लोगों ने देखा प्यारे बच्चों, आपको मैंने प्रूफ के साथ दिखाया कि कौन से सेट से कौन सा क्वेश्चन नंबर आपका आया हुआ था, ठीक ना। तो यहाँ मैं देख पा रहा हूं कि 80 प्रतिशत, 80 से पचासी प्रतिशत टर्म टू का, टर्म टू का क्वेश्चन आपका कहां से आया हुआ था, मॉडल पेपर से आया हुआ था, ठीक है। देखिए प्यारे बच्चों, अस्सी प्रतिशत, अस्सी से पचासी प्रतिशत क्वेश्चन आपका मॉडल पेपर से आने का कारण यह था कि टर्म टू का सिलेबस पूरा ही नहीं हुआ था, टर्म टू का सिलेबस पूरा ही नहीं हुआ था, इस वजह से आपका मॉडल पेपर से आया हुआ है। लेकिन टर्म वन के पर ऐसा लागू नहीं होगा, क्योंकि टर्म वन का जो सिलेबस है आपका पूरा हो चुका था। टर्म वन के लिए आपको बहुत ही ज्यादा समय दिया गया था, लेकिन टर्म टू के लिए आपको समय नहीं दिया गया था। इस वजह से 80 से पचासी प्रतिशत क्वेश्चन आपका मॉडल पेपर से आया हुआ है। तो आप लोग क्या कीजिए, जो आपका टर्म टू का मॉडल पेपर है बच्चों, उसी से आप लोग तैयारी कीजिए। अस्सी प्रतिशत मार्क्स आपका कहीं नहीं जाने वाला है, ठीक है। टर्म टू के मॉडल पेपर से आप लोग तैयारी कीजिए, टर्म टू का क्वेश्चन का आप लोग का अस्सी प्रतिशत क्वेश्चन नहीं जाने वाला है। और देखिए मैंने हिंदी इलेक्टिव का क्या किया था, गेस पेपर दिया था। प्रत्येक सब्जेक्ट का आपका एक दिन पहले गेस पेपर दूंगा, कौन कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है ना। तो देखिए उनमें से लगभग जो गेस पेपर मैंने दिया था, माध्यम और अभिव्यक्ति का दस प्रश्न, और दसों का दसों प्रश्न हमारा जो गेस दिए थे उससे आया हुआ है, ठीक है। और जो आप लोगों ने और एक तो दिया था जो बुक से क्वेश्चन आने हुआ है, क्वेश्चन आने वाला है, उससे साठ प्रतिशत प्यारे बच्चों जो गेस किए थे वही क्वेश्चन है। तो प्रत्येक सब्जेक्ट का गेस क्वेश्चन देने वाला हूं। अब हम लोग बात करते हैं कि टर्म वन के सिलेबस, टर्म वन के मॉडल क्वेश्चन पेपर से कितना प्रतिशत आया हुआ था। तो देखिए टर्म वन का आंसर की तो मैंने डाल दिया है प्यारे बच्चों, और मैंने सॉल्व किया और मॉडल पेपर से ढूंढा उसका आंसर, तो वहां पे आपका कितना पचपन से पचपन से साठ प्रतिशत, मात्र पचपन से साठ प्रतिशत क्वेश्चन आपका मॉडल पेपर से आ रहा है। क्योंकि पचपन से साठ प्रतिशत मात्र क्वेश्चन आ रहा है प्यारे बच्चों, क्योंकि इसका सिलेबस पूरा हो गया था। तो आपका इसमें लगभग आधा प्रश्न जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसका आधा प्रश्न आपका कहां से आ रहा है, मॉडल पेपर से आ रहा है। और टर्म टू का लगभग अस्सी प्रतिशत क्वेश्चन, अस्सी से पचासी प्रतिशत क्वेश्चन आपका कहां से आ रहा है, मॉडल पेपर से आ रहा है, ठीक है ना। जो पंद्रह प्रतिशत क्वेश्चन आ रहा है वो क्वेश्चन घुमा दिया जा रहा है, और इसमें जो आपका तीस से चालीस प्रतिशत क्वेश्चन आ रहा है वो क्वेश्चन को भी घुमा करके वही क्वेश्चन दिया जा रहा है। तो लगभग लगभग सारा क्वेश्चन आपका मॉडल पेपर से ही आ रहा है। टर्म टू का अस्सी से पचासी प्रतिशत और टर्म वन का आपका पचपन से साठ प्रतिशत क्वेश्चन मॉडल पेपर से आ रहा है। तो इसी के अनुसार आप लोग तैयारी कीजिए बच्चों। नेक्स्ट एग्जाम आपका भी जो आप सब्जेक्ट है आपका उसका भी इसी से प्रकार से आने वाला है, ठीक है ना। और प्रत्येक सब्जेक्ट का मैं गेस पेपर दूंगा, आप लोग मिला लीजिए कि हिंदी इलेक्टिव का जो गेस पेपर दिया था उससे कितना क्वेश्चन मेरा आया हुआ है, दो दिन पहले मैंने दिया था हुआ था, ठीक है ना। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा, ताकि सभी को पता चले कि मॉडल पेपर का कितना वेटेज इस बार रह रहा है। अध्यक्ष ने तो बोला था पचास परसेंट, लेकिन यहाँ पे साठ प्रतिशत अस्सी प्रतिशत क्वेश्चन आपका मॉडल पेपर से आ रहा है, ठीक है ना। तो प्रत्येक सब्जेक्ट में थोड़ा अलग, थोड़ा दस पांच प्रतिशत प्लस माइनस हो सकता है, नब्बे प्रतिशत भी आ सकता है तो सत्तर प्रतिशत भी आ सकता है, ठीक है ना। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।